इस वीडियो में आपको रिव्यू दूंगा मैं ओजीवा के हेयर विटामिन्स के बारे में, जो कि है DHT blocker and omega three. और मैं बताऊंगा आपको इसके बारे में सारा डिटेल, आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, कौन ले सकता है, किस एज में ले सकता है और कब लेना चाहिए, क्या कैसे, सब इस वीडियो में आपको अच्छे से समझाऊंगा डिटेल में। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर आप इसको ले रहे हो तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसके क्या बेनिफिट है और क्या साइड इफेक्ट है। तो स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो जो कि है ओजीवा के हेयर विटामिन के बारे में।
Ansh's transformation, Ansh's transformation, Ansh's transformation.
Hello होला, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, welcome back once again on transformation. तो जैसा मैंने बोला, ये वीडियो है एक रिव्यू वीडियो जो कि है ओजीवा के हेयर विटामिन्स के बारे में, जो कि आता है DHT blocker with omega three. और ये बोलते हैं कि ये काम करता है बेटर हेयर ग्रोथ में और hair fall कंट्रोल में। तो मैं बताऊंगा इसके बारे में सारा डिटेल में, आप इंतज़ार करिए कि hair fall कंट्रोल ये काम करता है या नहीं करता है, या फिर हेयर ग्रोथ में ये काम करता है या नहीं करता है। तो सबसे पहले इसके जो ओजीवा का हेयर विटामिन्स है उसके रेट के बारे में बात कर लेते हैं। ये मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया था, ऑलमोस्ट मैं तीन या चार तीन बॉक्स में इसका यूज़ कर चुका हूँ। आपको एक वीडियो मैंने बनाया भी था इसके बारे में, ओजीवा के हेयर विटामिन का मैं आप लोगों को रिव्यू दूंगा। और मैं इसको यूज़ कर रहा था काफ़ी टाइम से, तो मैं सोच रहा था देख लेते हैं अभी क्या रिजल्ट है, कैसा है, साइड इफेक्ट इसका और इसके बेनिफिट, तो उसके बाद मैं आप लोगों को बनाऊंगा। तो फाइनली अब मैं बना रहा हूँ इसका वीडियो और ये मैं तीन बॉक्स यूज़ कर चुका हूँ, जो कि मुझे आ, मैं कोई ये पेड प्रमोशन नहीं है, मैं आपको क्लियर बता देना चाहता हूँ पहले इस वीडियो में। ये मैंने मंगाया था फ्लिपकार्ट से, पहले मुझे मिला था कुछ 799 का, जो कि कुछ हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट था। उसके बाद मैंने 800 में भी इसको मंगाया है, अभी थर्ड टाइम मैं इसको मंगाया फिर से एट हंड्रेड रुपीज़ में। और इसका जो रेट, एक्चुअल रेट है, ये 899 है, तो नाइन हंड्रेड रुपीज़ का ये विटामिन है। और जो DHT blocker और ओमेगा थ्री की मैं बात करूं तो सबसे पहले आपको बता दूं कि ये सप्लीमेंट है, ये कोई मेडिसिन नहीं है। और मेडिसिन और सप्लीमेंट में काफ़ी डिफरेंस होता है। मेडिसिन क्या होता है कि वो एक ड्रग होता है जो कि आपको पर्टिकुलर डिजीज़ पे काम करता है। ये जो है ये सप्लीमेंट है, अगर आपको कोई मिनरल्स कोई विटामिन्स की कमी हो रही है तो ये पर्टिकुलर मिनरल्स और विटामिन देते हैं सप्लीमेंट। तो सेम जैसे आप कोई भी सप्लीमेंट लेते हो अपने जिम के लिए और कोई भी आप मेडिसिन लेते हो अपने चोट के लिए, तो वो सेम चीज़ है। तो ये भी एक सप्लीमेंट है, कोई मेडिसिन नहीं है। और DHT blocker अगर आप मेडिसिन समझ के खा रहे हो तो इसका आप गलत समझ के खा रहे हो, कोई मतलब नहीं है। अगर आप इसको सप्लीमेंट समझ के खा रहे हो, जैसा मैंने एक बताया था DHT DHT blocker वाले वीडियो में कि सप्लीमेंट क्या क्या होते हैं, किससे आप प्रिवेंट कर सकते हो अपने कैसे आप अपने DHT को ब्लॉक कर सकते हो, तो वो सारी चीज़ें इसमें मिलती हैं, इसीलिए ये सप्लीमेंट उस काम के लिए है। तो अगर आप कोई फेनेस्ट्राइड जैसे मैंने बताया था, फेनेस्ट्राइड अगर आप फॉलो कर रहे हो, फेनेस्ट्राइड ले रहे हो अपने DHT Block करने के लिए, तो उससे एक लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप ले रहे हो तो उसे एक साइड इफेक्ट मिलेगा। पर अगर आप एक सप्लीमेंट से आप DHT Block करना सोच रहे हो तो वो बेशक आपके लिए एक अच्छा होगा, बेनिफिशियल होगा, उसे कोई साइड इफेक्ट आपको नहीं मिलने वाले हैं। जैसे पंपकिन सीड होता है जिसे आप ब्लॉक कर सकते हो, उसके बाद सा पल्मेटो आता है, और बहुत सारे चीज़ों को मैंने डिस्कस किया था उस DHT blocker वाले वीडियो में, तो आप एक बार जाके वो वीडियो देख लो, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि DHT होता क्या है और उसको ब्लॉक कैसे करते हैं। तो अब मैं बात कर लेता हूँ इस हेयर विटामिन्स के बारे में कि इसको कौन ले सकता है कौन नहीं ले सकता है। तो देखो, एज ग्रुप की अगर मैं बात करूँ तो मेल में भी एक 16-17 के बाद और टिल 27-32 तक का एक एज में बहुत ज़्यादा hair fall होता है, मिनरल्स की कमी होती है, विटामिन्स कमी होती है, आपके बॉडी में प्रॉपर अगर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है, प्रॉपर डाइट नहीं ले पाते हो, तो इस एज में ज़्यादा होता है। इस पर्टिकुलर एज के लोग ले सकते हैं। लड़कियों में क्या होता है कि 17-18 के बाद टिल 27 तक बहुत ज़्यादा हार्मोनल डिसबैलेंस होते रहते हैं, तो इस समय लड़कियों के भी बहुत ज़्यादा hair fall होते हैं। तो अगर लड़कियाँ ये सोच रही हैं DHT blocker, जो कि आपको पता है डिहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन, ये मेल हार्मोन्स है, लड़कियों में यूजफुल होगा या नहीं होगा, तो बिल्कुल आप ले सकते हो, इसे कोई आपको साइड इफेक्ट नहीं होने वाला, क्योंकि एक सप्लीमेंट है जो कि साथ में अदर्स विटामिन अदर्स मिनरल्स भी आते हैं इसके साथ। अब मैं फ़ायदे की बात कर लेता हूँ, इससे फ़ायदा क्या है। इन्होंने लिखा है कि ये है better hair growth and hair fall control. मैं इसको ऑलमोस्ट तीन महीने से ले रहा हूँ, जो कि प्रॉपर इनका इंस्ट्रक्शन है कि आपको इसको लेना है दो टाइम, सुबह और शाम में आपको अपने खाने के बाद। तो अगर आप हेल्दी ब्रेकफास्ट ले रहे हो, अच्छा ब्रेकफास्ट ले रहे हो, तो आप ब्रेकफास्ट के भी बाद ले सकते हो और आप डिनर के बाद भी ले सकते हो। अगर आप ब्रेकफास्ट नहीं अच्छा ले रहे हो तो आप इसको लंच के बाद, खाने के बाद ले सकते हो और डिनर के बाद ले सकते हो। दिन भर में दो बार आपको ये यूज़ करना है। इसमें साठ टैबलेट हैं जो कि तीस दिनों तक चलते हैं, तो आप थर्टी टैबलेट एक मंथ में आपको ख़त्म कर सकते हो। तो ये जो मेन इनका जो है कि ये हेयर ग्रोथ में आएगा काम, तो मैं इसको बोलूँगा बिल्कुल भी आपके हेयर ग्रोथ में ये काम नहीं करेगा। ये मिनरल्स विटामिन सप्लीमेंट जो है ये हेयर ग्रोथ में आपको बिल्कुल काम नहीं करेंगे। हाँ, hair fall कंट्रोल में आपके काम आ सकता है। अगर आप ये सोच रहे हो कि आपके बाल बिल्कुल जा चुके हैं, आप क्लीन स्किन दिखने लगी है, आपका स्कैल्प दिखने लगा है, तो वहाँ पे हेयर ग्रोथ करेगा ये, तो मैं आपको क्लियर करते चलूँ कि ये उसमें काम नहीं आएगा। अगर आप उसके लिए आप अपना नाइन हंड्रेड रुपीज़ वेस्ट करोगे तो बेकार है। आप उससे अच्छा है आप Minoxidil फॉलो करो, तो Minoxidil में शायद आपके हेयर ग्रोथ भी हो सकते हैं। और अगर आपके hair fall हो रहे हैं मिनरल्स विटामिन की कमी से, आपको लग रहा है कि आपके बाल जा रहे हैं, कि आपको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा बॉडी में, या फिर आप बहुत ज़्यादा ऐसा डाइट में या फिर ऐसे ज़्यादा रूटीन में रहते हो जहाँ पे आप अपने खुद का ख्याल नहीं रख पा रहे हो, आपकी सप्लीमेंट कमी हो रही है, जैसे बॉडी बिल्डिंग में आप प्रॉपर सप्लीमेंट नहीं ले रहे हो और आपके मसल्स वीक होते जा रहे हैं, तो उस केस में प्रोटीन लेते हैं, अदर सप्लीमेंट लेते हैं, जिससे अपने हेल्थ को मेंटेन रखते हैं, अपने मसल्स को, बाइसेप्स को मेंटेन रखा जाता है। तो सेम इसके लिए भी अगर आप बालों में प्रॉपर वो रूटीन फॉलो नहीं कर पा रहे हो, अपने बालों का ध्यान नहीं रख पा रहे हो, अपने आपकी लाइफस्टाइल अच्छी नहीं है, तो उसके केस में आप ये सप्लीमेंट ले सकते हो, हेयर विटामिन ले सकते हो। इसका मुझे बेनिफिट ये दिखा था कि इससे पहला आपके जो बाल हैं वो थोड़े शाइनिंग रहते हैं और थोड़ा सा इनको एक न्यूट्रिशन मिल जाता है, जिससे कि लगता है कि आपके hair fall कंट्रोल हो गए हैं। उतना हंड्रेड परसेंट मैं नहीं बोलता हूँ कि hair fall कंट्रोल कर देता है, ये टाइम लेता है ये सप्लीमेंट, एक से दो महीना तीन महीना, कोई भी सप्लीमेंट इमीडिएट आपको इफेक्ट नहीं करेगा। अगर मेडिसिन है तो मेडिसिन ऑफकोर्स दो तीन बीस दिन तक पच्चीस दिन के बाद आपको थोड़ा सा रिजल्ट दिखने लगेगा, पर कोई सप्लीमेंट अगर आप ले रहे हो तो उसको ऑलमोस्ट एक महीना लगता है, क्योंकि इसमें बहुत छोटे छोटे से सप्लीमेंट जो विटामिन मिनरल्स होते हैं बहुत छोटे क्वांटिटी में होते हैं, तो उसको बॉडी में एक एब्जॉर्ब करने में, बॉडी को अडॉप्ट करने में पच्चीस तीस दिन तो लग जाते हैं। तो इसलिए आप अगर आप सप्लीमेंट डेढ़ महीने दो महीने तक यूज़ कर रहे हो फिर आपको थोड़ा बहुत रिजल्ट दिखेगा। अगर आप लोगों में से कोई ऑलरेडी यूज़ कर रहा है और जिसको लग रहा है कि कोई बेनिफिट नहीं है तो आप मुझे बिल्कुल कमेंट करके बताएं, और अगर आपको बेनिफिट भी है तो आप मुझे बिल्कुल कमेंट करके बताएं कि आप इसको यूज़ कर रहे हो और आपको बेनिफिट दिख रहा है इससे कोई। आ, मैंने जैसा बताया कि मुझे hair fall में इसका सेवेंटी परसेंट मैं बोल सकता हूँ कि इसका इफेक्ट दिखा है मुझे, क्योंकि इसमें जो विटामिन्स हैं वो काम आते हैं आपके hair fall कंट्रोल के लिए। जैसे कि इसमें विटामिन्स है B, vitamin A, vitamin C, D, magnesium और biotin, vitamin B five, iron, zinc और सेलेनियम। इन सब के बारे में ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ जिंक किस काम में आता है, आपकी जो स्किन होती है, स्कैल्प होता है, उस पर थोड़ा सा न्यूट्रिशन देने के लिए, थोड़ा सा उसको हाइड्रेट रखने के लिए, प्लस आयरन आपके बालों को थोड़ा अच्छा ग्रोथ करने के लिए, सेलेनियम आपके hair fall को कंट्रोल करने के लिए। इवन मैं सेलेनियम का टैबलेट लेता हूँ जो कि होम्योपैथिक का सेलेनियम, सेलेनियम टैबलेट है, इसको मैं सेपरेटली लेता हूँ अपने hair fall कंट्रोल के लिए। तो ये भी एक रीज़न है कि मेरे अभी hair fall कंट्रोल में है, hair fall होते नहीं हैं, तो इनको मैं वीक में तीन या चार बार मैं इसको ले लेता हूँ, सेलेनियम थ्री एक्स जो कि है, आप देख सकते हो सेलेनियम थ्री एक्स। तो इसमें भी ये बोलते हैं सेलेनियम थ्री एक्स आता है। इसके टैबलेट के बारे में बात मैं कर लेता हूँ, तो इसका टैबलेट ग्रीन कलर का टैबलेट आता है, आप देख सकते हो इसको, आप इसको देख सकते हो, ग्रीन कलर का टैबलेट है ये, और ये डार्क ग्रीन है। उस इसको मैंने एक बार ओपन किया था, इस टैबलेट के अंदर पाउडर आते हैं जो कि स्मेल करता है विटामिन ई का। अगर आपने टैबलेट देखा होगा, अगर आपने बालों पे कभी विटामिन ई लगाया होगा तो सेम उस टैबलेट टैबलेट की तरह स्मेल आता है इसका, बहुत ही ज़्यादा ऑयल टाइप का स्मेल रहता है। उसके अंदर पाउडर है, कुछ वाइट पार्ट के भी पाउडर हैं। उसको मैं मैं पहले सोचा ये शायद टैबलेट होगा कोई जो कि तोड़ के डाला गया है इसमें, फिर मैंने उसको जब मैंने क्लीन किया अच्छे से देखा तो टैबलेट नहीं, कुछ पाउडर थे, वाइट कलर के पाउडर थे। तो जैसा इसने लिखा है कि इसमें बहुत सारे ऐसे सप्लीमेंट डले हुए हैं जो कि ये प्योर वेजिटेरियन है, इसमें कोई नॉन वेज का एक्सट्रैक्ट नहीं है। को पंपकिन सीड है इसमें, पाइन बार्क है और विटामिन ब्लेंड है, ओमेगा थ्री है, पाउडर फ्लैक्स सीड है। फ्लैक्स सीड आपके बालों को जो हाइड्रेशन होता है वो स्किन को हाइड्रेशन देता है। इवन ओमेगा थ्री जो होता है आपके स्किन को भी ड्राई होने से बचाता है और स्कल्प को भी ड्राई होने से बचाता है। तो इसमें ओमेगा थ्री है जो कि अगर आप फ्लैक्स सीड खा लेते हो रेगुलर, ऐसे ही फ्लैक्स सीड अगर आप एक या दो स्कूप खा लेते हो फ्लैक्स सीड, तो शायद आपको वो भी मिनरल्स की जो कमी होगी ओमेगा की वो भी पूरी हो सकती है फ्लैक्स सीड से, क्योंकि बहुत अच्छा सोर्स होता है फ्लैक्स सीड। तो ये सारा डिटेल था इस हेयर विटामिन के बारे में जो कि मैंने आपको इस शॉर्ट वीडियो में बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश किया हूँ। और अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे बिल्कुल कमेंट करके बता सकते हो। इसमें बहुत सारे मिनरल्स हैं, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके hair fall नहीं भी हो रहे हैं, अगर उनकी स्किन ड्राई हो तो वो एक सप्लीमेंट की तरफ जाते हैं। अगर कोई ऐसा मल्टीविटामिन या हेयर विटामिन लेते हैं तो इसके जगह पे आप इसको एक बार ट्राई कर सकते हो। जो लोग फेनेस्ट्राइड वगैरह यूज़ करते हैं DHT blocker के लिए एज अ मेडिसिन का सोर्स और उनको साइड इफेक्ट है, तो इसको एक बार ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि ये DHT blocker जो है ये पूरा का पूरा नेचुरल सोर्स से है और ये मेडिसिन का काम नहीं करेगा, ये आपको एज अ सप्लीमेंट का काम करेगा। तो एक बार आप इसको देख सकते हो अगर आपको कोई भी फिनास्ट्राइड से साइड इफेक्ट हो तो। मैंने बताया कि मुझे इसमें hair fall में बस एक थोड़ा सा अच्छा रिजल्ट दिखा है जो कि 70% मैं बोल सकता हूँ। हेयर ग्रोथ में इसका कोई भी रिजल्ट नहीं है। अगर आप सोच रहे हो कि आप गंजे हो चुके हो और आप इसको यूज़ करोगे तो आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला, ये ट्रूथ है। लड़कियों के लिए अगर लड़कियां इसको यूज़ कर रही हैं तो बिल्कुल बेनिफिट मिलेगा। अगर आपको मिनरल की कमी से hair fall हो रहे हैं तो, या फिर आपकी जो लाइफस्टाइल अच्छी नहीं है, आप प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं ले रहे हो, तो आप एक बार इसको ट्राई कर सकते हो। पर इसको यूज़ करने के लिए आपको एटलीस्ट दो या तीन महीने तक वेट करना पड़ेगा इसका रिजल्ट आने के लिए। अभी मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। कमिंग videos में आपको मैं काफ़ी प्रोडक्ट के रिव्यू देने वाला हूँ, तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करो। और आने वाले कुछ टाइम में मैं बहुत सारे ऐसे medicine, hair vitamins, hair supplement use कर रहा हूँ जिसका मैं प्रॉपर रिव्यू दूंगा आप लोगों को कि मैं जो खा रहा हूँ उससे मुझे फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा है। और कुछ केस स्टडी भी लेके आने वाला हूँ और कुछ अदर हेयर से रिलेटेड मैं आप लोगों को वीडियो आने वाले टाइम में ज़रूर बना के दिखाऊंगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Be fit, be active, bye bye.